आखिर हमने इस लवारे की, इस बछड़े की, इस काप को हमने जान कैसे बचाई, इसको हमने फिर से कैसे जीवित किया। पशु मालिक ने मना कर दिया कि नहीं बचेगा, लेकिन देखिए हमें कितना अच्छा रिजल्ट मिला है, खड़ा हो गया जो कुछ समय पहले मर गया था। लेकिन हमने जैसे ड्रिप लगाई, जैसे हमने ट्रीटमेंट चालू किया, उस ट्रीटमेंट के बाद यह लवारा खड़ा हो गया, लवारा चलने लगा, लवारा घूमने लगा और पशु मालिक खुश हो गया। जब हम वहां पर ट्रीटमेंट करने पहुंचे साथियों, पशु मालिक ने सबने मना कर दिया कि आप इसका ट्रीटमेंट मत करिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यह पहले से ही मर चुका था, ऐसा लग रहा था, क्योंकि इसके न तो पैरों में मूवमेंट था, न इसकी आंख खुल रही थी, न इसके कान हिल रहे थे, न इसकी पूंछ हिल रही थी और न मुंह इसका ऊपर उठ रहा था, यह उठने में असमर्थ था, न खड़ा हो रहा था, केवल हल्की हल्की सांस ले रहा था। देखिए जैसा आप देख सकते हैं यह जीवित है। हमें कहां से पता चलता है कि इसका पेट हिल रहा है। ये जो पेट में मूवमेंट देख रहे हैं, बस ये इतना ही मूवमेंट था, बस यहाँ से पता चल रहा था कि यह लवारा जीवित है। अन्यथा अगर दूर से आप देखें तो ऐसा लगता है कि मानो ये मर गया। देखिए आप इसका मुंह देखिए, कुछ भी नहीं हिल रहा है। इसके मक्खियां ऊपर बैठ रही है, मक्खियों को बिल्कुल नहीं भगा रहा है। देखिए आंखें बंद है, बस कभी कभी हल्का फुल्का ईयर यानी इस कान को हिला देता है। आखिर ये कौन सी डिजीज थी और हमने इसमें इसको क्या दिया गया, कौन सी ड्रिप लगाई गई, क्या चढ़ाया गया और उस ड्रिप में हमने कौन कौन से इंजेक्शन मिलाए, ये सारी जानकारी आप ग्रहण करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यदि आप डॉक्टर हैं तो आप फील्ड में यदि आपको ऐसे केस मिलते हैं तो आप उसको कैसे बचाएं, ये सारी जानकारी हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती है। तो आप सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, क्योंकि यदि आपको फील्ड में यदि ऐसे केस मिलते हैं तो आप उनको कैसे बचाएं ये आप इस वीडियो के माध्यम से आज जान लेंगे। तो देखिए लेटा हुआ है और इसका बात करें इसके टेम्परेचर की, तो साथियों इसका टेम्परेचर 101.5 आ रहा था। यानी इसका हम यदि केस करें कि यह कौन सी डिजीज थी, यदि यह डिजीज 98 पे यदि इसका टेम्परेचर जाता तो हम इसको हाइपोथर्मिया देख सकते थे। यदि यह हिलता डुलता तो हम इसको, यह खड़ा होने की कोशिश करते नीचे गिरता तो हम यह भी देख सकते हैं कि यह अनेबल टू स्टैंड यानी खड़ा होने में असमर्थ है। लेकिन यहाँ पर कुछ कंडीशंस ऐसी थी कि यहाँ पर कोई मूवमेंट नहीं था। और ये महज कितने दिन का है, मात्र पाँच दिन का काफ है, यानी मात्र पाँच दिन ही हुए इसका जन्म हुए और यह दो दिन से नीचे लेटा हुआ है। और पशु मालिक ने वगैरह ने डॉक्टर ने मना कर दिया कि इसको बचाना मुश्किल होगा। लेकिन जैसे हम वहां पर पहुंचे, पशु मालिक ने मना कर दिया कि डॉक्टर साहब अब इसकी हालत बहुत गंभीर है, आप इसका ट्रीटमेंट सोच समझ कर करिए, अन्यथा इसकी डेथ हो जाएगी। हमने पशु मालिक को विश्वास दिलाया कि हम इस लवारे को बचा लेंगे, क्योंकि जैसे मैंने जाकर देखा, मैंने इसकी म्यूकस को देखा, मैंने इसकी हिस्ट्री ली, तो मुझे वहाँ पर से बहुत कुछ चीज़ें मिल गई। जब मैंने इसका देखा इसको कुछ मूवमेंट नहीं आ रहा था, तो मैंने इसको भली भांति परिचित कर लिया और उसके बाद में मैंने वह इंजेक्शन लगाए कि जो यहाँ पर तहलका मचा देते हैं, जिनसे हमें बहुत ही अच्छा जादू रिजल्ट मिलता है यदि वहाँ पर उन चीज़ों की कमी हो तब।
यदि जहाँ पर जिन चीज़ों की कमी है, यदि उन चीज़ों को, यदि उन वस्तुओं को उस जगह पहुँचा दिया जाए तो वहाँ पर बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, वहाँ पर बहुत बड़ा चमत्कार हो जाता है। और ऐसा ही कुछ हुआ यहाँ पर। साथियों, हमने इसको सस्पेक्ट किया है कि यह प्रॉपर हाइपोमैग्नीशियमिया का केस है, यानी यहाँ पर इसके शरीर में मैग्नीशियम की कमी हो गई है। और उस मैग्नीशियम की पूर्ति को करने के लिए हमने यहाँ पर कौन सी ड्रिप लगाई और क्यों लगाई, यह भी आपको आगे जानकारी मिलेगी। तो साथियों, हमने यहाँ पर डेक्सट्रोज रिंटोज न लगाकर हमने इसको क्या लगाया है, डीएनएस। जो डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन आता है, जो ह्यूमन वाला आता है, हमने वो लगाया, न कि वेटनरी का। हमने ह्यूमन वाली इसको डीएनएस लगाई और मात्र कितनी लगाई है, 500 एम एल। मात्र 500 एम एल डीएनएस लगाई, क्योंकि यह महज 5 दिन का है। हमने 500 एम एल डीएनएस लगाई। उस डीएनएस में हमने क्या डाला, उस डीएनएस में हमने डाला इसको सेप्ट्रिक्सम 1 ग्राम एंटीबायोटिक इंजेक्शन हमने इसको आईवी दिया। उस सेप्ट्रिक्सन 1 ग्राम के साथ हमने इसको डाला है ट्राइवेट 2 एम एल दिया हमने इसको, इंजेक्शन टोनोफॉस्फेन वह भी हमने 2 एम एल दिया, इंजेक्शन न्यूरोकाइंड यह हमने इसको 2 एम एल आईवी लगाया, इंजेक्शन डेक्सोना जो पहले ही हमने इसको 2 एम एल आईवी कर दिया आते ही, क्योंकि हमें तो पता था कि यदि हम इसको डेक्सोना लगाने में देर कर देंगे तो इसकी डेथ बहुत जल्दी हो जाएगी, इसलिए हमने आते ही ड्रिप न लगाए उससे पहले ही हमने इसको डेक्सोना आईवी दे दिया। 2 एम एल हमने डेक्सोना आईवी दिया इसको। उसके बाद हमने इसको क्या किया, हमने इसको 20 एम एल हमने इसको जो आती है हमारी कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट जिसको हम बोल सकते हैं माइफेक्स, वो हमने इसको 20 एम एल आईवी दिए। अब ये हमने इसको आईवी दिया, इसके साथ हमने कुछ इंजेक्शन इसको मस्कुलर में भी लगाए। मस्कुलर में इंजेक्शन हमने इसको लगाया, एक इंजेक्शन हमने इसको प्लेन मेलोक्सिकम 3 में लगाया ताकि हल्का फुल्का दर्द वगैरह हो तो वो गायब हो जाए। देन उसके बाद हमने इसको 2 एम एल सी पी एम लगाया और 2 एम एल हमने इसको बेलामाइल दिया ताकि इसकी भूख अच्छे से, यह जो दूध नहीं पी रहा वह दूध भी अच्छे से पीने लग जाए और ये खड़ा तुरंत हो जाए। इसके लिए साथियों हमने यह ट्रीटमेंट किया। यहाँ पर लोग गलती क्या करते हैं, वह सस्पेक्ट नहीं कर पाते हैं कि यह कौन सा कैसे, वह आते हैं देखते हैं। यदि मैं भी यहाँ पर 4 इंजेक्शन लगाने के लगाने के यदि मैं यहाँ पर 4 इंजेक्शन लगा के चला जाता तो शायद ये लवारा बच पाता और इसकी कुछ देर में डेथ हो जाती। साथियों हमने महज आधे घंटे के बाद इसको देखा, पशु मालिक से हमने वीडियो मंगवाया तो वाकई क्या जादू रिजल्ट मिला हमने, जो आपको आगे देखने को मिलेगा।
हमने यहाँ पर एक इंजेक्शन का और प्रयोग किया था जो मैं आपको बताना भूल गया हूँ, जो लोग अक्सर यहाँ पर ऐसी स्थिति में नहीं लगाते। क्यों? क्योंकि साथियों जो हमारा एट्रोपिन सल्फेट इंजेक्शन आता है वो बहुत शानदार काम करता है जब लवारे नीचे गिर जाते हैं। यहाँ पर हम सस्पेक्ट नहीं कर पाते कई कई जगह पर, कई कई जगह पर हाइपोमैग्नीशिया के अलावा वहाँ पर पॉइजनिंग भी हो सकती है। उसी के अंदर जहाँ पर मैग्नीशियम की कमी है वहाँ पर कभी कभी कुछ ऐसा पॉइजन जो काफ आता है वह खा लेता है, तो उस पॉइजन के कारण भी ये लवारे नीचे गिर जाते हैं, ऐसी स्थिति बन जाती है। तो हमने यहाँ पर इसको मद्देनजर रखते हुए तीन एम एल हमने इसको वह भी हमने इसको आईवी दिया और वह आईवी देने के बाद वाकई हमें क्या रिजल्ट मिला है। साथियों आपको फील्ड में जब ऐसे केस देखने को मिलते हैं तो आप वहाँ पर क्या करें, इन लवारों को मैंने बताया यह ट्रीटमेंट करें अच्छे से, आप इसको डायग्नोज करें। यदि इसका टेम्परेचर 97, 98 होता तो मैं इसको सस्पेक्ट करता कि यह काफ, यह केस हाइपोथर्मिया का यानी डाउन टेम्परेचर का केस है, तो वहां पर हम इलाज थोड़ा हटकर करते और लगातार उसको सुबह और शाम दोनों बार हम उसको ड्रिप लगाते। लेकिन यह केस ऐसा नहीं है, यहाँ पर एक दिन में एक बार ड्रिप लगा दो तो काफ़ी है। हमने भी कुछ ऐसा ही करवाया इसको, सेकंड डे फिर हमने इसको ड्रिप लगवाई, लगातार यह ड्रिप इस काफ को हम तीन दिन तक लगवाएंगे। आप चाहे तो माइफेक्स एक ही बार लगाएं, उसके बाद माइफेक्स आप बंद कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर दो दिन के लिए मैंने इसको सस्पेक्ट किए कि आप इसको दो दिन तक माइफेक्स चढ़ाए बीस बीस एम एल, और इसका ट्रीटमेंट लगातार दो दिन तक हुआ। देखिए जैसे हम ट्रीटमेंट करके हटे, ड्रिप हमने बंद की, यह लवारा बैठ गया, यह काफ बैठ गया, जो खड़ा भी नहीं हो रहा था वह बैठ गया। अब यहाँ से हमें आशा बंद गई थी, हमें विश्वास था कि यह काफ अब नहीं मरेगा, अब हम इसको बचा लेंगे। और उसके बाद वाकई कुछ हुआ ऐसा ही, आधे घंटे बाद फिर पशु मालिक का कॉल आया कि सर वह काफ तो घूमने लगा है, वह काफ तो खड़ा हो गया, पूरी तरीके से तैयार है। और सेकेंड डे फिर इस काफ को ड्रिप लगाई गई, जहां से यह वीडियो बनाया हुआ है। ये देखिए अब आपको ड्रिप भी देखने को मिलेगी यहाँ पर। सेकेंड डे फिर मैंने इसको ड्रिप लगाई, लगातार तीन दिन इसको ड्रिप लगवाऊंगा ताकि यह जो कमज़ोर हो रहा है कमज़ोर ना हो, इसके शरीर में थोड़ी एनर्जी आ जाए और यह काफ मरने से बच जाएगा और यह बिल्कुल नहीं मरेगा। तो साथियों आपको यदि फील्ड में ऐसे केसेस मिलते हैं तो आपको यह ट्रीटमेंट करिए, इन लवारों को मरने से बचाइए और ऐसे केसेस को आप बचाएंगे तो आपकी फील्ड में जय जयकार होगी, फील्ड में काम करने का भी हमें मजा आता है। ये देखिए सेकेंड डे फिर हमने इसको डीएनएस का सस्पेक्ट किया है तो वाकई लगवाई और वीडियो भी आप देख सकते हैं। धन्यवाद, मिलते किसी और वीडियो में।